नमस्कार, स्वागत है आपका Jansatya News पर और मैं हूं आपके साथ भारती सिंह। मौजूद हूं आज दिन भर की सबसे बड़ी खबरें जो रहने वाली हैं उन सब खबरों के ऊपर आपसे चर्चा करने के लिए। सबसे पहले शुरुआत करते हैं sonia gandhi से, जहां sonia gandhi ने आ, आ, तमाम वरिष्ठ नेताओं को फोन किया और फोन कर कर उनकी नाराजगी दूर करने की कोशिश की है। साथ ही दूसरी खबर sonia gandhi की तरफ से यह है कि दिग्विजय सिंह ने ये बात कही है, पार्टी के नेता हैं दिग्विजय सिंह ने कहा है कि सोनिया इस पद को लेकर, अध्यक्ष पद को लेकर कांग्रेस में जो घमासान चल रहा है, चलता आया है कुछ पिछले कुछ समय से, ये घमासान एक दिन में शुरू नहीं हुआ, ये असंतोष एक दिन में शुरू नहीं हुआ है, ये असंतोष पहले से चल रहा है और इसलिए चल रहा है क्योंकि sonia gandhi ने sonia gandhi ने अंतरिम अध्यक्ष का पद जरूर संभाल लिया है, लेकिन इसकी जो कमान है वो अभी भी राहुल गांधी के हाथ में है और राहुल गांधी ही इसको कंट्रोल कर रहे हैं। तो इस मुद्दे पर sonia gandhi sonia gandhi को जो है वो दिग्विजय सिंह घेरते हुए नजर आ रहे हैं। उन्होंने कहा है कि sonia gandhi जो है वो इस इस पूरे पद को बेशक संभाले हुए हैं, लेकिन इसकी कमान जो है वो राहुल गांधी के हाथों में है और राहुल गांधी ही सभी मुद्दों पे जो है वो कंट्रोल करते हैं, सभी मुद्दों पे चर्चा करते हैं और सभी मुद्दों को जो है वो अपने हिसाब से डील करते हैं। साथ ही जैसा मैंने आपको बताया कि sonia gandhi ने सभी वरिष्ठ नेता, चाहे वो गुलाम नबी आजाद हैं या कुछ और नेता हैं, उन सबको फोन कर कर उनकी नाराजगी दूर करने की कोशिश की। और ये जो पूरा मसला था जिसमें कि अभी जल्द में sonia gandhi ने अपना इस्तीफे की पेशकश की थी और साथ ही उसके बाद जिस तरीके से तेईस नेताओं ने तेईस नेताओं ने तेईस वरिष्ठ नेताओं ने कांग्रेस के जो है वो एक चिट्ठी लिखकर sonia gandhi को यह अपील की थी कि कांग्रेस के सभी पदों पर दोबारा पुनर्विचार होना चाहिए और कांग्रेस अध्यक्ष फिलहाल जो कांग्रेस अध्यक्ष sonia gandhi हैं, अंतरिम अध्यक्ष के तौर पर वो थी और उन्होंने अपने इस्तीफे की पेशकश की थी। उसके बाद उन्होंने इस इस पूरे मुद्दे पर जो है वापस से जो cwc की मीटिंग हुई और मीटिंग के बाद वापस से sonia gandhi ने जो है वो इस पद को संभाले रखने की वापस से इस पद पर वो जो है वो बनी रही और अब वो sonia gandhi इसी पद पर कायम है। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर जो कि सीधा है गुजरात से। इस खबर पर हम बात करते हैं गुजरात में बाढ़ का सिलसिला, पानी बारिश का सिलसिला अभी भी जारी है और इस इसके चलते जो है वो काफी लोगों को काफी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। जैसा हमने आपको अभी बताया था कि नौ लोग जो हैं वो बारिश में गुजरात की बह गए और फिर उसके बाद जो है वो करीब पचहत्तर से ज्यादा लोगों को रेस्क्यू कर लिया गया। साथ ही मैं आपको बताना चाहूंगी कि नरेंद्र मोदी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट कर कहा कि बारिश के बीच भी मोढेरा के सूर्य मंदिर का जो दृश्य है वो पूरा दृश्य कितना खूबसूरत जो है वो नजर आ रहा है काफी। और इस, इस इसी पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट कर लिखा है कि मोढेरा का प्रतिष्ठित प्रतिष्ठित सूर्य मंदिर बारिश के दिन में शानदार दिख रहा है। गौरतलब है कि गुजरात के कई जिलों में पिछले कुछ दिनों से लगातार हो रही बारिश है और राज्य के कई जिलों में डैम ओवरफ्लो हो चुके हैं। हालात बिगड़ बिगड़ने बिगड़ने के बाद जलाशय का जो गेट है वो खोल दिया गया है और इसी इसी वजह से जो है वो पूरा ये जो जो जितना जितने खूबसूरत वो सूर्य मंदिर लग रहा है उसका जो है वो उस पर अपनी बात रखते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट किया और ट्वीट करने के बाद जो है वो उन्होंने इस दृश्य के बारे में बताया। साथ ही उन्होंने उनकी तरफ से ये चिंता भी जाहिर की गई कि किस तरीके से बाढ़ जो है वो बाढ़ की वजह से और भारी बारिश की वजह से गुजरात के लोगों को अनेक परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है और काफी लोगों को हालांकि रेस्क्यू किया जा रहा है, वहां पर टीम्स लगी हुई हैं, लेकिन फिर भी अभी वहां पर हालात काबू में नहीं है और जैसे ही हालात वहां पर काबू में आते हैं उसी तरीके से लोगों को वहां पर राहत जरूर मिलनी शुरू हो जाएगी। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर और अगली खबर है सीधा हरियाणा से। इस खबर में मैं आपको बता देना चाहूंगी कि हरियाणा में आज से विधानसभा सत्र शुरू होने वाला है और विधानसभा सत्र बेशक शुरू हो जाए, हरियाणा के जो सीएम है मनोहर लाल खट्टर वो वो कोरोना पॉजिटिव हुए थे हाल ही में दो दिन पहले और उनके कोरोना पॉजिटिव होने के बाद जो है वो अब ये बात तो तय है कि वो विधानसभा में नहीं आएंगे और विधानसभा में और क्या-क्या नए चेंजेस आज आज से देखने को मिलेंगे, क्योंकि आज से विधानसभा सत्र शुरू हो रहा है और दो बजे से जो है वो विधानसभा सत्र की कार्रवाई शुरू होगी। मैं आपको बता दूं कि पहली बार ऐसा होगा कि सदन में दर्शक नहीं होंगे, दीर्घ दीर्घ दृश्य दीर्घ में भी विधायक बैठेंगे, मीडिया गैलरी इस बार सूनी नजर आएगी। साथ ही हरियाणा में कोरोना की चुनौती जो है वो आ, काफी समय से चल रही है, जिसके चलते जो है वो पहली बार ऐसा होगा जब एक सीट पर एक ही विधायक बैठेगा। तो बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो इस बार नहीं देखने को मिलेंगी, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि कोरोना काल की जो महामारी, कोरोना काल में जो महामारी जो है कोरोना की महामारी जो है वो जिस तरीके से उभर कर आई है, जिस उसने हर हर प्लेटफॉर्म को हर जगह पर जो है वो इफेक्ट किया है, चाहे वो पॉलिटिक्स है, चाहे वो बिजनेस है, चाहे वो चाहे वो पढ़ाई का स्तर है, चाहे वो किसी भी तरीके से प्रोफेशनल, एजुकेशनल, हर हर तरह से हर तरीके से जो है वो आम, कोरोना ने जो है वो इफेक्ट किया है। इसी के चलते हरियाणा के हरियाणा के जो सीएम है मनोहर लाल खट्टर जो है वो कोरोना की वजह से पीड़ित हुए, कोरोना से संक्रमित हैं और जिसके चलते अब वो विधानसभा में जरूर नहीं आएंगे, पर विधानसभा सत्र जो है वो आज से शुरू हो रहा है। आज के दो बजे से जो है ये सत्र चलेगा। साथ ही मैं आपको बता दूं कि कोरोना के रिपोर्ट जिन की नेगेटिव होगी सिर्फ वही सदन में आ सकेंगे। पहली बार विधानसभा के इतिहास में ऐसा होगा जब किसी महामारी का शिकार होने के बावजूद जो है वो आ, होने की वजह से जो है वो सीएम व स्पीकर जो है सदन में अनुपस्थित होंगे, क्योंकि कोरोना के चलते उन्हें आ, वो सदन में नहीं आएंगे ताकि बाकी लोग जो हैं इससे ग्रस्त ना हो। इसके साथ ही उनके अलावा परिवहन मंत्री मूलचंद शर्मा, विधायक हरविंदर कल्याण, असीम गोयल, राजकुमार कश्यप, लक्ष्मण नाप नापा भी संक्रमित होने के कारण सदन में हिस्सा नहीं ले पाएंगे। तीन तीन संशोधन विधेयकों सहित 10 अध्यादेशों को भी सदन में पारित किया जाएगा। सत्र की अवधि एक, दो या तीन दिन होगी, यह बुधवार को ही तय होगा। यानी आज से शत, आज से हरियाणा का विधानसभा सत्र शुरू हो रहा है, दो बजे से कार्रवाई शुरू हो जाएगी। इसमें सीएम जो मुख्यमंत्री हैं, मुख्यमंत्री हैं हरियाणा के मनोहर लाल खट्टर जो हैं वो शा, शामिल नहीं होंगे क्योंकि वो कोरोना से पीड़ित हैं। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर जो कि सीधा महाराष्ट्र से है, जो कि जो कि खबर परसों शाम से चली आ रही है। इस खबर में आ, सबसे बड़ी बात इस वक्त जो है वो ये है कि चौदह लोग जो हैं महाराष्ट्र के रायगढ़ में जो बिल्डिंग हादसा हुआ था उसमें चौदह लोग जो हैं वो उनकी मरने की खबर अभी तक आ चुकी है, जिसमें कि करीब छः पुरुष हैं और सात जो हैं वो महिलाएं हैं। और इसमें एक जो खबर देखने को मिली वो ये ये जो पूरा ऑपरेशन है, rescue operation, search search operation जारी था, रेस्क्यू ऑपरेशन जारी था, छत्तीस घंटे जो है वो ये पूरा का पूरा सर्च ऑपरेशन चल चुका है और रेस्क्यू ऑपरेशन अभी भी कुछ देर तक वो कुछ देर पहले तक जारी है। और देर रात एक महिला को जिंदा जो है वो बाहर निकाल लिया गया और ये सबसे बहुत ही करिश्मे वाली बात थी कि करीब छब्बीस घंटे में मलबे में छब्बीस घंटे के बाद भी मलबे में फंसे होने के बावजूद जो है वो उस महिला को सही सलामत निकाल लिया गया। और एक और हमने पहले भी देखा, एक पांच साल का और एक चार साल का बच्चा काफी घंटों की मशक्कत के बाद, काफी घंटों मलबों मलबे में दबे होने के बावजूद जो है उनको निकाल लिया गया, सही सलामत निकाल लिया गया। हालांकि एहतियात के तौर पर उन्हें अस्पताल में भर्ती करा दिया गया है ताकि यदि कोई परेशानी उनको हो तो उनको जो है वो वहां पर उनको ठीक किया जा सके। और ये पर, इसी वजह से जो है वो रेस्क्यू ऑपरेशन जो है फिलहाल के लिए फिलहाल अभी चल रहा है और चौदह लोगों की इसमें मौत की खबर आ चुकी है। आपको बता दें कि एनडीआरएफ की ओर से बुधवार की सुबह सवा आठ बजे पर अपडेट जो है वो हुआ है और उसी के चलते जो है वो करीब सत्रह लोग अभी भी लापता इसमें माने जा रहे हैं, अभी तक लापता नजर आ रहे हैं। तो सर्च ऑपरेशन जारी है, बहुत जल्द जो है वो उनका भी पता लगना लग, लग ही जाएगा। और चौदह लोग जो हैं इसमें लोगों की मौत हुई है, जिसमें कि छह पुरुष हैं और सात महिलाएं, आठ महिलाएं, माफ कीजिएगा, आठ महिलाएं इसमें शामिल हैं। ये इमारत जो है, इस इमारत में पांच मंजिला इमारत थी जिसमें कि चालीस फ्लैट थे और करीब चौरासी लोगों का बताया जा रहा है कि इसमें चौरासी लोग रहते थे। काफी लोगों को रेस्क्यू कर लिया गया है, काफी लोगों की आ, आ, करीब चौदह लोगों की इसमें मौत हो गई है और काफी लोग जो हैं वो अभी आ, उसमें लापता बताए जा रहे हैं। अभी उनके बारे में कुछ पता नहीं चला है कि क्या क्या वो मलबे में दबे हुए हैं या फिर वो वहां पर नहीं है या क्या, किस तरीके से। चलिए अगली खबर की ओर बढ़ते हैं जो कि आपकी पॉकेट से जुड़ी है, आपकी आर्थिक।
आर्थिक आर्थिक व्यवस्था से जुड़ी है। खबर यह है कि इस बार फिर से रिजर्व बैंक का ये अनुमान है कि अब जो है वो महंगाई जो है वो बढ़ सकती है फिर से। भारतीय रिजर्व बैंक ने अनुमान लगाया है कि अगले महीनों अगले महीनों में महंगाई जो है अभी और बढ़ेगी। रिजर्व बैंक की 19 और 2019 और 2020 की वर्षीय रिपोर्ट के अनुमान लगाया, अगर उससे अनुमान लगाया जाए तो सरकारी आंकड़ों के अनुसार जुलाई में खुदरा महंगाई बढ़कर करीब छह दशमलव से ऊपर हो गई थी और पहुंच गई थी। और साथ ही मुख्य रूप से सब्जियां जो हमारी बेसिक नीड्स होती हैं, घर की सब्जियां हैं, दाल हैं, मांस मछली है, ये जो चीज़ें लोग बेसिक तौर पर खाते हैं वो सब महंगाई जो है वो हो जाएंगी। और साथ ही आपको बता दें कि जून महीने में खुदरा महंगाई दर जो है वो छह दशमलव तेईस फीसदी थी। जून के बाद जुलाई में भी खुदरा महंगाई दर जो है आंकड़े रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा तय सुविधाजनक दायरे से बाहर हो चुके हैं। जुलाई में खाद्य महंगाई यानी कंज्यूमर फूड प्राइम इंडेक्स बढ़कर नौ दशमलव बासठ फीसदी पहुंच गया। रिजर्व बैंक का कहना है कि कोरोना संकट और खाद्य तथा मैन्युफैक्चर सामान की आपूर्ति श्रृंखला बाधित होने के अगले महीने महंगाई बढ़ सकती है। यानी कि आप सभी को इस चीज़ के लिए तैयार रहना चाहिए कि अब जो है वो महंगाई फिर से बढ़ सकती है। महंगाई को ध्यान में रखते हुए चीज़ें जो है वो बैलेंस करने की ज़रूरत है, क्योंकि ये जो महंगाई इस बार बढ़ेगी वो आपकी पॉकेट पर सीधा सीधा इफेक्ट डालेगी। इफेक्ट इसलिए डालेगी क्योंकि आ, कुछ स्पेसिफिक चीज़ें जो आपके घर की बेसिक हैं, दाल है और खाने पीने की चीज़ें हैं, चीज़ें हैं, सब्जियाँ हैं, मांस मांस मछली है जो आप लोग खाते हैं, वो सभी जो चीज़ें हैं वो उन पर वो महंगाई ज़रूर उसमें होगी। और हमने आपको तमाम खबरें जो हैं वो बताई, जिसमें कि हरियाणा हरियाणा की खबर आपको बताई जहां पर आज से विधानसभा सत्र शुरू हो रहा है, महंगाई की खबर हमने आपको बताई, हमने आपको sonia gandhi के मुद्दे पर दो खबरें बताई जिसमें दिग्विजय सिंह ने क्या कुछ कहा और sonia gandhi ने किस तरीके से फोन कर कर गुलाम नबी आजाद और तमाम वरिष्ठ नेताओं को संभालने की कोशिश की, उनकी उनके गुस्से को संभालने की कोशिश की, और कैसे गुजरात में बाढ़ का कहर है, महाराष्ट्र में कैसे चौदह लोगों की जान जा चुकी है इस बिल्डिंग हादसे में, ये तमाम खबरें हमने आपको बताई। और आज क्या क्या बड़ी क्या कुछ बड़ी खबरें और होने वाली हैं देश और दुनिया में और हो रही हैं, जिन पर अपडेट्स आते रहेंगे, हम आपको दिखाते रहेंगे। और फिलहाल इस इस समय इस न्यूज़ रूम लाइव में इतना ही। आप जुड़े रहिए Jansatya News के साथ देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए, और हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करना जरूर ना भूलें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिलहाल के लिए शुक्रिया।